Hello friends, welcome to Yusra sales learn. एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है Facebook ads. Facebook ad कैसे लगाएं, किस तरह से हम अपने कस्टमर्स को अट्रैक्ट करके ज़्यादा से ज़्यादा क्राउड ला सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा Quality leads जनरेट कर सकते हैं। Facebook ad लगाने के लिए आपके कस्टमर या आपके पोस्ट या आपके ऐड पर किस तरह से ज़्यादा विजिबिलिटी और क्राउड हम लोग ला सकते हैं, तो वो कौन से ऐसे कंपोनेंट हैं या किस तरह हमें ऐड लगाना चाहिए, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो चलिए बिना देरी करते हुए अपना स्टार्ट करते हैं वीडियो कि किस तरह हम लोग एक Quality leads वाला ऐड लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर आपको तीन अलग-अलग पॉइंट्स नज़र आ रहे हैं। क्रिएट न्यू एड, बूस्ट का, बूस्ट से आप सिर्फ अपनी पोस्ट को बूस्ट कर सकते हैं, बूस्ट ऑन इंस्टाग्राम पोस्ट, आप यहाँ पर सिर्फ इंस्टाग्राम की पोस्ट को भी बूस्ट कर सकते हैं। या तीनों आपको अलग-अलग ऑप्शन है, बट अकॉर्डिंग टू मी आपको ऐड लगाना ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहता है, क्योंकि ऐड अगर आप लगाते हैं तो ऐड से कस्टमर, आपका ऐड सिर्फ उन्हीं कस्टमर्स को शो होता है जो एक्चुअली आपके प्रोडक्ट के लिए इंटरेस्टेड हैं, उन्हीं लोगों को शो होगा और वो लोग इंटरेस्टेड होकर आपके प्रोडक्ट पर आपके पास आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। क्रिएट न्यू ऐड पर हम लोग आ गए हैं क्योंकि हमें एक अपना नया ऐड लगाना है। तो नया ऐड लगाने के लिए आपका जो भी प्रोडक्ट है, आपके उस प्रोडक्ट की आपने इमेजेस वगैरह तो आपने पहले से ही सिलेक्ट करके रखी हुई होती, होती हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर डालेंगे description, description about your product. जो भी आपका प्रोडक्ट है आप सेल करने वाले हैं या आप सेल करने जा रहे हैं, वहाँ पर आप इसका डिस्क्रिप्शन डालेंगे, अपने प्रोडक्ट के बारे में बताएंगे कि आपका प्रोडक्ट दूसरों से अलग कैसे है या आपका प्रोडक्ट लोग क्यों ख़रीदें, आपके प्रोडक्ट की स्पेशलिटीज़ क्या हैं, आपके रेट भी हो सकते हैं, आपके क्वालिटी भी हो सकती है, आपके बहुत सारी चीज़ें ऐसे कंपोनेंट्स हैं जो आपको दूसरों से यूनिक बनाते हैं। और यही Sales में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आप लोग क्वालिटी या फिर रेट, इन दो चीज़ों पर आप लोग काम कर सकते हैं। And third point is that Facebook ad के अंदर सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो है वो है आपके इमेजेस की क्वालिटी कैसी है। जो आप फेसबुक पर प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो आपके उस प्रोडक्ट की जो इमेज है उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, इमेज दिखने में अट्रैक्टिव होनी चाहिए कि कस्टमर को देखते ही पसंद आनी चाहिए कि हाँ फ़ोटो अच्छी है। इवन आप लोग एक वीडियो भी बना सकते हैं आपके स्टोर का, आपके स्टोर का आप वीडियो बना सकते हैं, जो आपका, आपका जो प्रोडक्ट है आप उसका वीडियो बना सकते हैं। तो आप ऐसे तीन चार अच्छे से जो भी आपके इमेजेस हैं या आपके अलग-अलग इमेजेस हो सकते हैं प्रोडक्ट के, आपके वीडियो भी हो सकते हैं साथ-साथ। तो आप वीडियो चाहें वीडियो, फ़ोटो चाहें फ़ोटो, ये डिपेंड आप पर करता है, बट कुछ भी हो दोनों में से कुछ भी आप ले सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, दिखने में प्रोडक्ट अच्छा होना चाहिए और हम लोग उसी चीज़ को लेंगे, उसी प्रोडक्ट को लेंगे जो जिसकी क्वालिटी इमेज इसकी अच्छी होगी, क्योंकि वही हमारे कस्टमर को हम तक लेकर आता है इंटरेस्टेड होने के बाद। कई बार हम भी जाते हैं ना वेबसाइट पर, देखते हैं हाँ ये फ़ोटो अच्छा है, फ़ोटो पर ही हम लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं। तो ऐसे ही कुछ Facebook ad का भी है, Facebook ad भी उन्हीं लोगों के पास जाएगा जो लोग इंटरेस्टेड होंगे। और इंटरेस्टेड लोग कैसे होंगे, जब आपके इमेजेस को देखकर, आपके वीडियो को देखकर लोग आएंगे, क्योंकि सबसे पहले आपका इमेज ही आपके पेज व्यू पर आपको शो होता है। तो चलिए हमने कुछ फ़ोटोज़ जो हैं यहाँ पर अपनी सिलेक्ट करके रखी हुई थी, हमने अपनी फ़ोटोज़ सिलेक्ट की जिस पर हमें ऐड लगाना है, तो वो फ़ोटोज़ हमने सिलेक्ट कर लिए। यहाँ से आप ड्रॉप डाउन भी कर सकते हैं, क्रॉप भी कर सकते हैं, जो भी आपको अगर कुछ एडिटिंग थोड़ी बहुत करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। खैर हमने ये दो फ़ोटोज़ ली थी, हमने यहाँ पर एक फ़ोटो अभी सिलेक्ट की है। हमने ये फ़ोटो जॉगर का था, हमने सिलेक्ट कर लिया। अब इस फ़ोटो को सिलेक्ट जब हम कर लेंगे तो प्रीव्यू में देखिए कुछ इस तरह से आपको हमारा ऐड जो है वो नज़र आने वाला है। ये देखिए ये ऐड ऐसे आपको नज़र आया। अब यहाँ पर जो भी आपका प्रोडक्ट हो, मेरा प्रोडक्ट था मैंने डाला हुआ था नाम, अब आपका जो भी प्रोडक्ट है आप उस प्रोडक्ट का यहाँ पर नाम डालेंगे, जो भी आपका प्रोडक्ट होगा। जैसे मेरा प्रोडक्ट है जॉगर का, तो मैंने ऊपर डाला हुआ है मेंस जॉगर, या आप अपने पर्टिकुलर ब्रांड का नाम भी डाल सकते हैं, क्योंकि वो साइड में आप देख रहे हैं कि साइड में आपको शो हो रहा है जो भी आपका प्रोडक्ट का नेम होगा या इमेजेस के साथ, along with images it will be shown here. देखिए ऐसे आपको नज़र आएगा, यहाँ पर देख रहे हैं ना मेंस जॉगर ट्रेंडी ऐसे लिखा हुआ नज़र आ रहा है। अब सेकंड स्टेप हमारा आता है मैसेजेस का, कि हमारे पास जो बटन है वो हम लोग क्या रखना चाहते हैं। देखिए यहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप ऑफ बटन्स यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, सेंड मैसेजेस का भी है, कॉल नाउ का भी है, गेट डायरेक्शंस का भी है, आपको ऐसे डिफरेंट दिखाई देंगे यहाँ पर। बट मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा जो मुझे लगता है अच्छा और वो है आपका लीड फॉर्म। हम लोग लीड फॉर्म का भी रख सकते हैं, बट यहाँ देखें शॉप नाउ है, शॉप नाउ है तो आपको यहाँ पर वेबसाइट का लिंक डालना होगा, वेबसाइट के लिंक को भी आप डाल सकते हैं। वॉच नाउ में आपको यूट्यूब का लिंक डालना होगा, आप यूट्यूब का लिंक डाल सकते हैं। ऐसे ही आपको डिफरेंट दिखेगा। बट यहाँ पर ही साथ में आपको एक, अगर आप साइन अप का करेंगे तो साइन अप में एक ऑप्शन आता है वेबसाइट के, क्योंकि वेबसाइट पे भी आप साइन अप कर सकते हैं। बट हम लोग जो मैं बात कर रही थी आपसे अभी, वो है हमारा फॉर्म। हम लोग एक क्रिएट करते हैं फॉर्म। फॉर्म जो हम क्रिएट करते हैं वहाँ पर कस्टमर फॉर्म के थ्रू आते हैं। अब वो फॉर्म हमें क्रिएट कैसे करना है, उस फॉर्म के अंदर क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, तो हम अपने फॉर्म का नाम यहाँ पर हम कुछ भी है जो भी आप देना चाहें, आपका प्रोडक्ट है, अकॉर्डिंग टू योर प्रोडक्ट आप यहाँ पर दे सकते हैं, क्योंकि वो आपको फॉर्म के ऊपर शो होने वाला है। एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकते हैं आपके प्रोडक्ट का नाम, सबके प्रोडक्ट्स डिफरेंट होते हैं।
तो यहाँ पर हम लेंगे पहले नाम लेंगे, जो इम्पोर्टेंट होती हैं चीज़ें वो ज़्यादातर फ़ोन नंबर ही है, ईमेल है, और फ़ोन नंबर, ईमेल और साथ ही साथ मोबाइल नंबर, ये तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं क्योंकि आज की इतनी बिजी लाइफ में किसी के पास इतना टाइम नहीं है आपका ऐड देखते हुए इतनी सारे इन्फॉर्मेशन आपको एडिशनल दे। ये तीन इन्फॉर्मेशन इनफ है हमारे पास कस्टमर से कांटेक्ट करने के लिए, तो हम ये तीन को ही सिलेक्ट करके रखेंगे बस। अब इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम अपना ऐड क्रिएट कर देंगे और आप ऐड ऑन करना चाहो तो ऐड ऑन कर सकते हो, but I don't think so कि हमें और ज़्यादा ऐड ऑन की ज़रूरत है। वो मैंने आपको बताया कि क्यों नहीं है उसकी ज़रूरत इतना ज़्यादा ऐड ऑन की, क्योंकि इतना बिजी टाइम में आज के पास, आजकल किसी के पास इतना टाइम नहीं है। हमने अपना फॉर्म क्रिएट कर लिया। फॉर्म क्रिएट करने के बाद हमारे पास जो ऑप्शन आते हैं वो नीचे आप देख सकते हैं कि देखिए साइड में आपको हैंड टू हैंड दिख रहा है कि कितना आपका बजट वगैरह, अर्लीस्ट रिजल्ट, ये पूरा ऊपर तक यहाँ तक हमने अपना फॉर्म, अपना ऐड कंप्लीट कर लिया। अब नेक्स्ट आता है हमारे पास ऑप्शन कैटेगरीज जो होती हैं, नीचे आता है इसमें ऑडियंस, के ऑडियंस आप कैसे लेना चाहें। ऑडियंस कौन, जो लोग जिनके पास हमारा ऐड शो होगा, जिनके पास हमारा ऐड जाएगा, वो लोग ऑडियंस। तो ऑडियंस कैसे सेलेक्ट करेंगे, देखें यहाँ पर तीन आपको ऑप्शन दिख रहे हैं, ऑल मैन वुमेन है तो दोनों ऑल पर करेंगे, और अगर मैन का है तो मैन पर क्लिक करेंगे, वुमेन है तो वुमेन पर। एंड अलॉन्ग विद क्या आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन और आता है कि आप टारगेट किसको करना चाहते हैं। एज ग्रुप का भी था वहाँ पर टारगेट करने के लिए यहाँ पर आपको कोई पर्टिकुलर स्टेट चाहिए तो आप जितने स्टेट चाहें, जैसे मैंने कोलकाता को किया, मुंबई को करूँगी, ऐसे आप जिसको चाहें, जहाँ जिन स्टेट में अपना ऐड ज़्यादा से ज़्यादा फोकस जहाँ के पीपल्स को आप करना चाहते हैं उन लोगों को आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई पर्टिकुलर सिटी भी हो सकती है, एरिया भी हो सकता है, स्टेट भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है आप पर कि आप कौन से लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अपना ऐड दिखाना चाहते हैं, किस सिटी में आप अपना ऐड ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ के पीपल्स को आप लेना चाहते हैं, लीड्स वहाँ की जनरेट करना चाहते हैं। ठीक है, अब ये आता है इन द लास्ट हमारा ड्यूरेशन, कि ड्यूरेशन कितना होना चाहिए, कि ये ऐड आपको कंटिन्यू चलाना है इसके अकॉर्डिंग जो आपका बजट है, या फिर आपको कुछ एक लिमिटेड पीरियड के लिए ही चलाना है। इवन सेवन डेज़ भी हो सकता है, फाइव डेज़ भी हो सकता है, but I don't but I think कि five days is enough for the result, कि आपको पता लग जाता है कि फाइव डेज़ के अंदर आपको कैसा रिज़ल्ट आ रहा है आपके ऐड का। वैसे तो आपको थ्री डेज़ में भी लग जाता है, अगर थ्री डेज़ में भी आपको अच्छा रिज़ल्ट नहीं आता तो आप इमेजेस वगैरह, आप अपना वीडियो चेंज कर सकते हैं, इमेजेस चेंज कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए इतना बजट आ रहा है फाइव डेज़ का, जो भी बजट होगा ये कैलकुलेट कर देगा। यहाँ से आप अगर पेमेंट का ऑप्शन आता है, यहाँ से आप पेमेंट में जाएंगे तो वहाँ पर आपको फाइव डेज़ का आपने सेट किया है ना, तो फाइव डेज़ में कितना आपको पेमेंट होगा शो करेगा एड फंड में जाने के बाद। एड फंड करेंगे, एड फंड के बाद ये देखिए यहाँ पर मेरे को शो हो रहा है फोर हंड्रेड नाइन्टी सिक्स रुपीज़। आपको डिफरेंट यूपीआई की यहाँ पर ऑप्शन मिल रहे हैं जिसके थ्रू आप फेसबुक एड मैनेजर में पेमेंट कर सकते हैं, uh, जिस पेमेंट के थ्रू आपका ऐड चलेगा। देखिए कुछ इस तरह से आपका ऐड नज़र आने वाला है।
तो जितना अच्छा आपका इमेज होगा, जेन्युइन होगा, अट्रैक्टिव होगा, इतना ही Customer engage आएगा, प्लस Quality leads भी आपके पास आने वाली हैं। सारा आपका ऐड जो बेस होता है वो होता है आपके वीडियोस पर, आपके क्वालिटी पर, आपके इमेज पर कि आपका इमेज कैसा है, आपका क्रिएटिव कैसा है। जितना अच्छा आपका क्रिएटिव, जितना अच्छा आपका कंटेंट होगा, उतना ही ज़्यादा आपका रीच बढ़ेगा, उतना ही ज़्यादा आपका LeadGeneration होगा, LeadGeneration होगा और प्लस Quality leads आएंगी आपके पास। जैसा आपका ऐड होगा वैसे ही आपके पास Quality leads आएंगी। तो ये सारे कंपोनेंट्स आपको एक अच्छा और एक बेस्ट क्वालिटी रिजल्ट्स आपको देते हैं LeadGeneration में। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह आप लोग कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं फॉर्म, क्योंकि जो आपने फॉर्म बनाया है उस फॉर्म के ना आपको मैसेज रिसीव होने वाले हैं, ना उस फॉर्म को आपको व्हाट्सएप पे कुछ मिलने वाला है। तो उस फॉर्म के लिए आपको मैं बताऊंगी कि किस तरह आप जो आपके लीड्स आएंगे आपके प्रोडक्ट पर, आपके ऐड पर, वो आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। वो जानने के लिए मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी। उस नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बताऊंगी कि किस तरह से आप लोग उस Quality leads को अपने पास कॉन्टैक्ट नंबर कस्टमर का आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.